नमर 11 देखिए, इसका मार निकलना दिया, सिगमा, के इक्वल टो, 1, 2, 11, हाना, 2 प्लस 3 का पावर के, यही न, इसका हमें वैलू निकलना है, हमें, चलिए, इसका मतलब पता है, सिगमा का मतलब सम होता है, के का वैलू 1 से लेके 11 तक है, तो देखो, आप 1 रखोगे, तो 2 प् प्लस 3 का पावर 2 है जगा, 3 रखोगे तो 2 प्लस 3 का पावर, क्या जागे यहाँ पे, 3, हाना, के का जगा 1 से लेके कहा तक लेके 11 तक, तो 11 पावर तक ऐसे रखोगे, चलिए, अब मैं एक काम करता हूँ, इसको अलग रखोगे, 2 प्लस 2 प्लस 2, इस सारे फरस्ट अम को ए 11 पावर 2 तक, ठीक है, और फिर आपका 3 का पावर 1 प्लस 3 का पावर 2 प्लस 3 का पावर 3 यह कहा तक, यह आपके 11 पादो तक है, ठीक है, तो यहां से देखो, यह 2, 2, 2 एकारा टाइम सारे, यह यानि 2 गुना 11 हो जाएगा, ठीक है, और प्लस, यहाँ GP वाला फ्रमुला जात हो ना जी, Sn बराबर में, A यह फॉर्मम मैंने बता रखा है, यहां पे R का पाउर N मैंनस 1 बटा में R मैंनस 1, क्योंकि R का मान यहां 1 से अधिक है, यानि कि 3 है, भाप करेंगे तो 3 है ना जी, तो A ब्रेकेट में R का पाउर N, यह नहीं 3 का पाउर 11, 11 पता तक मैंनस 1, और कर देते हैं, 22 पलस 3 बटा 2 हो जाएगा, 3 का पाउर 11 मैंनस 1, यह आपका एंसर आजएगा, चलते आप अगले कोशन पे, चलिए अगला कोशन 12 नंबर देखे,